Radhe Radhe Sri Harivansh. आइए आज की लीला में प्रवेश करें। हमारी लीला चल रही थी जात ना पूछे कोई। हमने किया था, तू पहले जानती थी इस स्थान को? उन्होंने पूछा। नहीं, मैंने सिर हिला दिया। अब इसके आगे। <clears throat> निथरे हुए जल का दोना भर उन्होंने मुझे पिलाया और फिर अंजलि से मुझ पर जल उछाला। हम दोनों ने मिलकर गड्ढे को चौड़ा और थोड़ा गहरा किया। चारों ओर पत्थर जमा मिट्टी का बाँध बनाया और एक बार फिर प्रसन्नता से भरकर एक दूसरे बल, एक दूसरे पर जल उछाला। अरे मैयारी, बहुत विलंब हुआ, आज अवश्य मैया से मार लगवाएँगे सखा, कहकर वह एक और भाग छूटे। मैं वहीं खड़ी मुग्ध देखती रही। जिससे उन्होंने जल पिया था उस द्रोण को वहीं पेड़ पर पत्तों में छिपा कर रख दिया। उसके पश्चात जब भी हम इकट्ठे होते उस गड्ढे को गहरा चौड़ा करते। होते होते वह इतना हो गया कि दो मनुष्य उतर कर नहा सकें। छाती तक उसका गहरा, उस छाती तक उसको गहरा किया, बाँध बनाया, सीढ़ियाँ बनाई। कितने पशु पक्षी उसमें नहाते, पानी पीते। हमारी प्रसन्नता की सीमा नहीं थी। जहाँ तक हो सकता मैं ही परिश्रम करती, उन्हें सिर्फ निर्देश देने को कहती। कितना सुकोमल गात है उनका। एक बार श्याम सुंदर मेरे हाथ देख कर चौंक पड़े। अरे तेरे हाथ कैसे हो गए? उन्होंने मेरी हथेली पर अपनी हथेली रख दी। आनंद से मेरी आँखें मूंद गईं। परिश्रम कष्ट जैसे तो पहले भी अनुभव नहीं होता था, वह सम्मुख हो तो इन बेचारों को अवकाश ही कहाँ रहता है। कभी हाथों की ओर ध्यान जाता भी था तो धन्यता की ही अनुभूति होती थी। उनका स्पर्श लग रहा था मानो हाथ पर कोई शीतल लेप लगा है, जिसमें से आनंद की लहरें प्रसूत होकर संपूर्ण शरीर में फैल रही हैं। कब देह रोमांचित हुई, कब आँखों से आँसू निकल पड़े, ज्ञात ही ना हुआ। विद्या, उन्होंने पुकारा। मैंने आँखें खोली और उनकी ओर निहारा। देख, तेरे आँसू इस पानी में मिल गए। इसका नाम तेरे नाम पर ब्रह्मकुंड रहेगा। नहीं, श्याम कुंड रहने दो, मैंने कहा। अच्छा ऐसा करें, ना तेरा ना मेरा नाम, इसका नाम तेरे आंसुओं के नाम पर प्रेम कुंड रहे। इसमें स्नान करने वाले को तुम्हारे प्रेम की प्राप्ति हो, मैंने बीच में ही कहा। ऐसा ही सही, वह हंसे।
तो सबसे पहले मैं ही स्नान कर लूँ? मैं भी चलूँ तेरे संग? आहा, मैं तो कृतार्थ हो गई। शब्द नहीं मिल पाए। सिर हिलाकर स्वीकृति एवं नेत्रों से प्रसन्नता व्यक्त की। उन्होंने पीताम्बर की कछनी बाँध ली और मैंने ओढ़नी से तन ढाँपा। फिर दोनों हाथ पकड़कर जल में उतर पड़े। एक दूसरे पर जल उछालने और नहाने नहलाने में कितना समय लगा ज्ञात ही न हुआ। दोनों ने हाथ पकड़कर कितनी डुबकियाँ लगाईं, कैसे कहूँ। आनंद सागर जैसे उमड़ा पड़ रहा था, संभाले संभलता न था। बड़ी देर बाद बाहर निकलकर हमने अपने वस्त्र पहने। उन्होंने अपना पीताम्बर और मैंने ओढ़नी ढाक की डालियों पर सूखने फैला दी। तू प्रसन्न तो है ना विद्या? देवर्षि ने तेरी तपस्या के विषय में मुझे बताया था। इतने सौभाग्य की तो मैंने कल्पना भी न की थी। तुम्हारी कृपा का अंत नहीं है। फिर भी तुम्हारे चरणों में अनुराग ही मेरा काम्य है, वह नहीं मिला। वह हंसे। लगता नहीं। तब क्या लगता है? अपना ही स्वार्थ, अपना ही सुख। ये तो अनुराग ना हुआ। ये जल तूने अपने लिए निकाला? हाँ, तुम सम्मुख रहो, ये मेरा स्वार्थ। मेरा श्रम तुम्हें भाया, ये सुख। तब और क्या चाहिए? केवल तुम्हारी प्रसन्नता, तुम्हारा सुख। मुझे कुछ चाहिए ये ज्ञात ही ना हो। इसके लिए तो श्री किशोरी जू की सेवा करनी होगी। यहाँ नंदगांव में रहकर वह सब कैसे उपलब्ध होगी? ऐसी व्यवस्था कर दूँ? कैसे? कैसी व्यवस्था? मुझे ब्याह नहीं करना। मैं शंकित होकर एकदम बोल पड़ी। कैसी ब्रह्म विद्या है री तू? वह हंस पड़े। ब्याह की बात मैं नहीं कर रहा। तब ठीक है। हाथ वह अनुमोदन ही आज शूल हो गया। साँझ को घर गई तो ज्ञात हुआ मथुरा से अक्रूर आए हैं कान्हाजू को लिवाने और वह प्रातःकाल होते ही विदा हो गए। ये व्यवस्था की उन्होंने कि सब अव्यवस्थित हो उठे। कौन सखी नंदगांव की है और कौन बरसाने की, ये भेद ही जैसे मिट गया। लीला स्थलों पर कहीं भी सखियाँ बैठी पड़ी मिल जाती। श्री किशोरी जू भी कभी कभी मिल जाती। फिर सबकी आश्रय वही तो थी। नंदगांव की सखियाँ बरसाने गए बिना रह न पाती।
एक बार दिन में उनके दर्शन ना हो जाएं तो प्राणों को देह में रोकना कठिन हो जाता जैसे। ये तो इस हतभागिनी ब्रह्म विद्या को अब ही ज्ञात हुआ कि विरह में ही प्रेम की पूर्णता है। अपना देह, गृह, गैया सब इसलिए संभालना है कि इन्हें अस्त व्यस्त हीन दशा में देख वह दुखी ना हो। ये भाव तो श्री किशोरी जू की चरण रज सिर चढ़ाकर ही प्राप्त हुआ। कृपामय, तुम्हारी कृपा की सीमा नहीं। इसी के साथ ये लीला समाप्त है। इसी लीला में और पार्ट्स भी हैं, उसमें हम कल प्रवेश करेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए राधे राधे, Sri Harivansh.